नमस्कार दोस्तों मैं हूं मनिन्दा रहूर मेरे चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है इस समय जो हर पार्टी का फोकस है वो दोजार चोबिस के लोकस बचलाओं को लेकर के है और सबसे ज़्यादा एक्टिविस समय इस तरफ बीजेपी है भार्टी जन्ता पार्टी इसके लिए स्ट्राडिजी बना रही है कि किस तरीके से किस सेग्मेंट से कैसे बदाताओं को हो जाना है उनकी रनीती में मुसल्मान भी शामिल है वैं इन में से एक वर्ग को अपने पाली में करने की कुछिश करेगी और यह वर्ग देश में मुस्लिम अबाधी का 50 पिसदी है आली में बीजेपी की राष्ट्यकारिवर्मी की बैठक हुई थी इसमें पधानमुतरी नरेम मोदी ने एक बड़ा सुधाब दिया था तो यह मोदी ने यह कहा था कि पार्टी को पसमादा मुसल्मानों का समर्था जीतने की कोशिश करनी चाहिए तो दोस्तों आप जानना चाहरे होंगे कि यह पसमादा मुस्वीव कौन है मैं आपको डिडियर से बताऊंगी को अगर्सैर आप सी हमद्स सुधू को पूदियो आपको सब्सक्राइब कर सकते हैं यह फीडिया आपको अच्छी लगए तो आप इसको भी कर सकते हैं शीयर कर सकते हैं क्यंकी कि इसमी बहुत रही जयमकारी है तो मैं बात कर ती सामादा मुसिम्वीव की जिसे सेगमेंड को पियम बोदी फोकस कर रहे हैं इसके लिए से यात्रा हर्मिकानने का प्लैन बनाया गया है इसे बीजेपी की राजनिती में बड़े बदलाव के तौर पे दिखा रहा है कारण है उसका फोकस हिंदू और हिंदू पर ही रहा है सवाल यह कि पसमादा मुसल्मान है कौन और सम सक्षा के लिहास राजनितिक रूप से यह कित्ते हैं मैं यह वह सारे सवाल है जो आपके दिमाग में आ रहे हैं उन्य जब मैंने पसमादा मुसलिम समाज के बात की तो दोस्तों देश में मुस्मों के भीतर भी कई वर्व है समाजी क्रूप से इनकी तीन कैटेगरी है अश अश्राफ, अजलाफ और अरजार अश्राफ में सेयद, शेक, पठान वा अन्य शामिल है यह मुसल्मानों का सबसे दब-दबे वाला गुठ है यानि कि इसका काफी ज़्यादा दब-दबा है रसुख है इनके समन्ध विदेश से भी होते हैं सेयदों का रिष्ता पेगंब अश्राफ में ही शेक जादे भी आते हैं जो अरब के कुरेश कबीले से जुड़े होए हैं वही पठानों का तालुक अफगानिस्तान से है अश्राफ शरीफ का भावचन है आप समझ लीजे और यह मुसल्मानों में सिबसे अधा एलिट वर्थ है अजलाफ जिल्फ का जी आते हैं धोबी बड़ाई लोहार नाई कुमार मगारा सब इस समाज से आते हैं और जाल मिसल्मानों में सबसे ज्यादा नीचले पाइदन पर है यह रजीर का भावर्चन है यानि के बहुत ज्यादा लौर लेवल के इसमें महतर और नट आते हैं और इनमें वह दलित है जिन्होंने इसलाम कबूल किया यानि के कन्वर्टेट जैसे के अर्धरम में कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्होंने हिंदु धरम को अपना लिया जैन धरम को अपना लिया इस तरीके से अजलाफ और अरजाल मिलकर के वसमादा गुद बनाते हैं वसमादा का फार्सी में अर मतलब वो पीछे रहा गया और भारत में ज्यादा दर मुसल्मानों में एक खास इस्ति रही है इन्हों ने इसलाम तो अपड़ा लिया लेकिन इनका पेशा नहीं बदला यानि कि धर्मांतरन के साथ समाजिक और आर्थिक इस्तिति में कामों बश्च कोई बदलाव नहीं आ रहे थे और जिस समय उन्होंने इसलाम धर्म को कभूल किया उन्होंने वो अपना काम नहीं चोड़ा इसको आप इस तरीके से भी कह सकते हैं कि वो अपने पुछ्टेनी कामों से जुड़े रहे हैं मुसल्मों के घीतर दलितों की सिती में तब तक कोई बदलाव नहीं आ बात में सिख और बुद्ल में भी कनवर्जन होने लगा और ये दर्जा बनाय रखने की इजाधत दे दी कही अच्छा ये बहुत और है कि इसलाम और किस नेटिम में तब्दील होने वालों को ये दर्जा गवाना पड़ता है बीपी मंदल अरंगनातमिश्र और राजिंदर सब्चर सइथ कई आयो गर्व के अधार पे मुसल्मानों के भीत भीदभा मौजूर होने की बात कह चुके हैं और महाराश्च सरकार ने 1967 में OBC के तौर मुसलिम सब क्लास के एकूट को सबसे पहले मानत देती कि 1980 में मंदल गमिशन ने अपनी रिपोर्ट जमा की थी और अगस्त 1989 में वीपी सरकार में वीपी सिंग सरकार में उसके सुझाओं को लागू किया था और इसी के चलते OBC के लिए 27 पी सिदी का कोटे गरा सा त्यार हुआ था यही वो समय था जब सबसे ज़्यादा मुसलिम सब क्लास OBC लिस्ट से जुड़े थे पर अभी उनहत्तर ऐसी जाते हैं जिने OBC का लाग लिता है एक समय था जब अश्राफ ने अजलाफ और अरजाल की मौज़दी की को फारिस किया था अरजाल ने इसके लिए बाजशाहों और मुख्लिसी में जिने वालों का हवाला देते हुए का था कि ये दोनों नमाज में अल्लह की इबादत में एक साथ अक्रे होते हैं कई बार तो उन्हें भी काफी विरोगत का सामना करना पड़ता है जब उन्होंने ये बताने की कोशिश की कि मुसल्मानों में बैकवर्ड ग्लास है हलाकि दिरे दिरे लोग उसे स्विकार कर रहे हैं करने लगे हैं और मैं आपको बतातूं कि अभीनेता दिली पुमान भी वसमानदा है खारण है कि उनके पिता फल बेचा करते हैं इस तरीक महारास्ट में अधिकारी मुस्मिमों को बीसी सर्टिफिकेट जारी करने के लिए मना कर देते थे 7 दिसम्बर 1994 में महारास्ट के तकाली मुख्यमंतरी शरतपवार ने एक रेजिलेशन जारी किया था इसमें कहा गया था कि मुसलिम बीसी को हिंदू बीसी के बराबर का बीजरेशन के रास्ते खोल दिये थे 2014 में कॉंग्रेस NCD की सरकार में महारास्ट में मुस्लिमों के भीतर 50 पिछड़े वर्गों की पैचान की थी उन्हें शिक्षा और रुजगार में पाच्वी सदी आरक्षन दिया था इस फैसले को लेकर के हाई कोट में चुलोते भी द जादत दी थी लेकिन फोड़े समय के बार सरकार बदल गई नई सरकार बीजे भी में इस मामले में उस समय जादत दिल्चस्पी नहीं ली थी और पस्मादा मुस्लिमों का एक वर आक्षिक लूप से बढ़ा है लेकिन समाज में उसे वेदवाब का सामना करना पड़ रहा ह कई सेद, शेक, सिद्धिकी और पठान जैसे मुस्मिम अंसारी धूनिया, सल्मान और अन्य पस्मादा मुसल्मानों में शादिया नहीं करते हैं अब हमारे बर्धान मंत्री का पस्मादा के मुसल्मानों के बीच जगा बनाने का इरादा है वो यह साहते हैं कि इनको इनका स्टाइल बदला जाए इनका जीवर बदला जाए इनने आगे लेके जाया पस्मादा कहते हैं पिछड़े लोगों को जो पीछे रह जाते हैं पीछह रहına और पिछड़ा दोणों में पोड़क है तो मैं आपको बदा दू कि जो लोग पीछे रह जाते हैं, उनको अधान मंतरी नरेन मोधी आगे लागा जाते हैं, यह उनकी मोहिम है, और इस स्वर्ग के कुछ पॉजिटिव इसमें बदा दिया सकते हैं, अगर यह सब चीजे ठीक ठाक रही तो, तो दोस्तों, अर्वन ने आपके साथ एक नई चीज़ शेयर की है, असमादा मुस्लिम समाज की, वो सकता है आने वाले समय में, उनके साथ सब कुछ ठीक ठाको, तो आपको यह कंटेंट कैसा लगा, आप मुझे मेरे कमांड बक्स में बताइएगा, फिलाल इतना ही, फिर मिल किनों आपसे किसी और कं आपके, जय जय भारत.